सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल सरकारी नौकरी को, बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर टिक करिए। वीडियो को लाइक एवं शेयर करना ना भूलें। तो पेट का इंतजार करने वाले अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है, पचास हज़ार पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन के लिए युद्ध स्तर पर कार्य जारी है। ये vacancy कब निकलेगी? तो दो महीने बाद निकलेगी। ऐसा क्यों है? सबसे पहला बड़ा कारण है कि तेरह ऐसे परीक्षाओं के परिणाम हैं जो अभी नहीं निकले हैं। पाँच हज़ार लोग डायरेक्ट लाभान्वित होंगे, तुरंत नौकरी पाएंगे। दूसरा सबसे बड़ा इसका कारण है यूपी बोर्ड का परीक्षा भी नहीं हुआ है। अक्सर ऐसा होता है यूपी बोर्ड के परीक्षा के बाद ही UPSSSC की vacancy जाती रही है, जिसे यूपी बोर्ड वाले इसमें पार्टिसिपेट कर सकें। और राजस्व सहायक के इस बार डेढ़ हज़ार के आसपास पद खाली हैं आपकी निकलने वाली इस पर vacancy. बहुत कम ऐसा होता है कि राजस्व सहायक के vacancies जो हैं आती रही हों। बात करें शिक्षक भर्ती का रिजल्ट जारी हो चुका है। 2016 के टीजीटी का हिंदी और कला का परिणाम लटका हुआ था। बारह हिंदी में, कला में 33 पदों पर परिणाम जारी हो चुका है। 10 से 15 दिन और इनको लग जाएंगे विद्यालयों में पहुंचने पर, ज्वाइनिंग लेने में। अगर आप गरीब हैं, आपके घर में बच्चे हैं और आप चाहते हैं बड़े-बड़े स्कूलों में पढ़ाना, प्राइवेट स्कूलों में, खास खबर आपके लिए है। निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत 25% सीटें जितने बड़े विद्यालय हैं प्राइवेट, उनको रिक्त रखनी होती है गरीब तबके के लोगों के लिए। कैसे इसमें आवेदन करें, किन लोगों का आवेदन होगा और किस क्लास के लिए होगा, ये भी आपको बता देते हैं। कक्षा एक एवं पूर्व प्राथमिक विद्यालय में दाखिले के लिए ऑनलाइन आवेदन होता है। लॉटरी की व्यवस्था है, इसमें लॉटरी सिस्टम से आवेदन होता है। स्कूली शिक्षा विजय किरण आनंद, इनको आप जानते ही हो। पहले चरण में तीन चरण में इसमें आवेदन लिए जाएंगे। पहले चरण में आवेदन 2 से 25 मार्च तक, उसके बाद सत्यापन होगा 28 मार्च तक, सब कुछ लॉक हो जाएगा सारा सिस्टम। उसके बाद 30 मार्च को लॉटरी की जाएगी और बीएसए द्वारा बच्चों का दाखिला जो है 5 अप्रैल तो करा दिया जाएगा। ये पहला, ये पहला चरण हो गया। दूसरे चरण में 23 अप्रैल आवेदन लिए जाएंगे, 24 से 26 अप्रैल तक बीएसए आवेदन का सत्यापन करेंगे, 28 को लॉटरी होगी और 5 मई को बच्चों को स्कूल में admission हो जाएगा। तीसरा चरण शुरू होगा 29 अप्रैल से 30 जून और फिर 11 से 13 जून तक आवेदनों का सत्यापन होगा। लॉटरी निकालने की तारीख 15 जून होगी, जबकि बच्चों को 30 जून तक इस विद्यालयों में प्रवेश दिलाया जाएगा। यानी कि 1 जुलाई से जो है सत्र शुरू करने के लिए हो रहा है। और ऐसे में जो लोग नहीं जानते हैं admission, admission इसमें कैसे होता है, तो आप अपने ब्लॉक स्तर पर पता करेंगे तो बिल्कुल वहाँ पे सारी चीज़ें आपको स्पष्ट हो जाएंगी। आप अपने बीआरसी पर जाइए, वहाँ आप पूछिए, वहाँ आपको सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा और वो लोग बता देंगे कैसे कैसे क्या क्या प्रोसीजर होता है। या आप डायरेक्ट बीईओ के पास चले जाएं, खंड शिक्षा अधिकारी जिसे पहले एसडीआई बोलते थे, वे भी आपको पूरा डिटेल बता देंगे। तो अब सरकारी विद्यालय के जो अध्यापक होंगे, प्राइमरी टीचर जो भी भर्तियां हो रही हैं, सभी लोग अब प्राइवेट के भरोसे होने वाले हैं। काफ़ी समय पहले मैं वीडियो डाला था, उसमें बताया था कि जितने भी सरकारी विद्यालय हैं, सरकारी टीचर हैं, सब लोग अब प्राइवेट एजेंसियों के भरोसे होंगे, क्योंकि सरकार ने इस पर कार्य चालू कर दिया है। रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल के लिए एक लेटर जारी कर दिया गया है, यह एक टेंडर है। एजेंसियों को आमंत्रित किया गया है कि प्राइवेट एजेंसी आए, करेंगी क्या? भी बेसिक शिक्षा परिषद के प्राइमरी विद्यालय हैं, उसमें बच्चों के अधिगम का स्तर का जांच होगा, मूल्यांकन करेंगे और रिपोर्ट जाकर के सरकार को सौंप देंगे। मान लेते हैं कोई विद्यालय ए है, इसमें 10 बच्चे हैं, इनका रिपोर्ट सौंपना है और पता चला कि 4 बच्चे ही पढ़ने में एवरेज हैं, बाकी के 6 बच्चे एकदम नील हैं, बहुत ही लो लेवल की जानकारी है। तो ऐसे में किसके ऊपर गाज गिरेगी? टीचर के ऊपर।
तो ऐसे में घूम फिर करके बकरा बनाया जाएगा टीचर को ही, क्योंकि इसके पहले एक रूल और लाया गया था कि टीचर को क्या करना है, टीचर को अपना स्वयं का मूल्यांकन करना है, स्वयं का नंबर देना है। तो मूल्यांकन कैसे, नंबर कैसे देगा, अटेंडेंस वगैरह पे देगा टीचर। तो टीचर को एक तो ऑप्शन मिल रहा है बचने का, अपना थोड़ा नंबर अपने हिसाब से दे सकता है। लेकिन दूसरा जो सबसे बड़ा बकरा इसको बनाया जा रहा है घूम फिर करके, यह बनाया जा रहा है, एक तो बच्चे आते नहीं हैं प्राइमरी स्कूल में, दूसरे बच्चों की संख्या कम रहती है, और तीसरी बात बच्चे पढ़ते नहीं हैं, उतना उनका लेवल सही नहीं होता है। ऐसे में उनको लेवल को डायरेक्ट सही करना और तुरंत ही ये एजेंसियां तैयार हैं, तो जो लोग नए नए विद्यालयों में पहुंचेंगे उनके लिए काफ़ी दिक्कत होगा कि अभी बच्चों को समझना, उनके स्तर को मजबूत करते हुए आगे बढ़ना, उसके पहले एजेंसी पहुंच जाएंगे, जांच कर देंगी, आपके पहुंचते ही उनका परीक्षा हो जाएगा। ऐसे में किसके ऊपर एक्शन होगा, टीचर के ऊपर। तो घूम फिर करके टीचर को परेशान करने का नया नमूना तैयार हो गया है। तो फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।